सब्सक्राइब कीजिए government employees news channel को और बेल आइकन को दबाइए हर खबर सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का government employees news YouTube channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सैनिक और अर्धसैनिक बलों के जवानों के लिए दो खबर लेके आए हैं। उसमें सबसे पहली खबर अर्धसैनिक बलों के जो जवान हैं उनके लिए है, और वह खबर यह है कि उन्हें अब बेहद सस्ते दामों पर Canteen से भारत में बनी विदेशी शराब की पूर्ति की जाएगी या बेहद कम रेट पर वो मिलेगी। और दूसरी खबर है सेना के जवानों के लिए, और वह कि जो सेना की जो Canteen है CSD Canteen, उनसे बिना फिंगर प्रिंट दिए किसी भी सेना के जो जवान हैं उसको CSD Canteen से सामान नहीं दिया जाएगा। तो इन्हीं दोनों खबरों के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। बने रहिए आप इस वीडियो के साथ, वीडियो को आप पूरा देखिए। खबर अच्छी लगे तो वीडियो को Like, Share, कमेंट जरूर। तो दोस्तों, पहली खबर के अनुसार एक्साइज विभाग ने यह निर्णय लिया है कि भारत में बनी विदेशी शराब IMFL की सब्सिडी को सब्सिडी दरों पर अब अर्धसैनिक बलों को मुहैया कराया जाएगा। इस सूची में केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल को भी शामिल अब कर लिया गया है और वर्तमान में IMFL की सुविधा केवल भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना के जवानों को ही दी जाती है। तो इस फैसले के अनुसार अब जो केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस और सशस्त्र सीमा बल अब विदेशी शराब की अपनी यूनिट स्थापित कर सकेंगे। और सेना के पास इस समय कोची में बॉन्डेड वेयर हाउस लाइसेंस है, जिसके जरिए वह केंद्रीय स्टोर डिपार्टमेंट का संचालन करता है। वहीं से सेना IMFL को राज्य की विभिन्न कैंटीनों में भेजता है। और नए निर्णय के बाद से अर्धसैनिक बलों के पास भी इस तरह की एक यूनिट होगी, जहां से हर फोर्स को आवश्यक मात्रा में अपनी विभिन्न यूनिट्स को वो भेज सकता है। और एक्साइज विभाग ने पहले ही विदेशी शराब के नियमों में संशोधन कर दिया है, जो इस समय कानून विभाग के दायरे में है। और बहुत से अर्धसैनिक बलों ने राज्य सरकारों के सामने मांग रखी थी कि उन्हें सब्सिडी दरों पर विदेशी शराब मुहैया कराई जाए, लेकिन शराब ने केवल BSF और CRPF को राज्य की राजधानी में केवल एक यूनिट खोलने की इजाज़त दी थी। और ऐसे में एक बार नई मंजूरी और कानून के तौर पर अधिसूचित कर दिया जाएगा, तभी यूनिट सभी यूनिट इस सेवा का लाभ उठा पाएंगे। तो दोस्तों, काफ़ी अच्छी ये खबर है कि अब सभी जो अर्धसैनिक बलों के जवान हैं उन्हें काफ़ी कम रेट पर जो विदेश भारत में बनी विदेशी शराब है उसकी पूर्ति की जाएगी। तो ये दोस्तों, दूसरी खबर जो है वो सेना की Canteen है, उनसे सामान लेने वालों के लिए खबर है। और वह खबर यह है कि अब बिना फिंगर प्रिंट मिलान के आप सेना की Canteen में एंट्री नहीं कर सकते और ना ही आप वहाँ से सामान ले सकते हैं। तो इसके लिए अब ये नियम चेंज हो गया है। इसमें सेना ने अब जो CSD Canteen है उसमें एंट्री करने का जो नियम है उसमें बदलाव कर दिया है।
और इसका जो प्रमुख कारण वो यही है कि जो सेना की कैंटीन से कुछ लोग जो कि सैनिक नहीं है फिर भी वो सेना कैंटीन से सामान परचेज कर लेते थे। और अब इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए ही सीएसडी जो डिपार्टमेंट है उसने ये कदम उठाया है। और अब सैनिक जो सैनिक और भूतपूर्व सैनिक और उनके जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनके फिंगरप्रिंट जो भी सामान लेने जा रहा है उसका फिंगरप्रिंट मिलान होने के बाद में ही उन्हें कैंटीन से सामान दिया जाएगा। और हालांकि अभी देश भर की जो सारी सीएसडी कैंटीन है वहाँ पर ये नियम लागू नहीं हुआ है। कुछ जो कैंटीन है वहाँ पर ये नियम एज ए प्रैक्टिकल के तौर पर इसे शुरू किया गया है टेस्ट चेक के रूप में, और जल्दी ही देश की सभी जो कैंटीन है वहाँ पर ये नियम लागू कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये दो खबर थी, सूचना अच्छी लगी, खबर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें जिससे उन्हें भी इन दोनों खबरों के बारे में।